हेलो गाइस, कैसे हैं? आज हम आप लोगों के लिए एक नए वीडियो के साथ पेश करते हैं। एक छोटा और सटीक मतलब घरेलू औरतें या कहा जाए कि मिट्टी को बनाने का एक स्मॉल तरीका मैंने आप लोगों के बीच से रखा हुआ है, जिसमें आप देख सकते हैं कि मैंने स्मॉल तरीके से इसे बताया ताकि आप इसे बड़े पैमाने पर कर सकें। अगर आपको सुविधा हो, जैसे जितनी मिट्टी की आवश्यकता हो उस हिसाब से आप उससे बर्तन में यूज करें। तो मैंने एक छोटे से डब्बे में लेके इसे समझाया कि कैसे आप इसे घरेलू कुछ उपकरणों द्वारा भी मिट्टी को तैयार कर सकते हैं। सबसे बड़ा चीज़ होता है मिट्टी का चयन। मिट्टी आप दो टाइप से ले सकते हैं। एक जैसे ऊंचे टीले में किसी खेत खलिहान में बहुत टाइट मिट्टी रहती है, और या तो आप बर्तन बनाने के लिए या मिट्टी के खिलौने बनाने के लिए नदी या तालाब के किनारे जो कीचड़ सब जमा होता है, है और परत दर परत बैठ जाता है, उस वो मिट्टी भी आप निकाल के उसे भी इस, इस तरह से जिस विधि से मैंने छानने का Process बताया है, इस विधि से अगर करते हैं तो वो भी मिट्टी आपके बनाने के लायक होता है। तो आपके पास जो सुविधा उपलब्ध हो आप उस सुविधा का उपयोग कीजिए। मैंने इस वीडियो में वह चीज़ उपयोग किया है जो कि आपके घरों में आसानी से उपलब्ध हो। जैसे ये देख सकते हैं मच्छर भगाने के मच्छर के मच्छरदानी का उपयोग आप लोग घर पे करते हैं, तो कोई मच्छरदानी आप लोग मिट्टी को फुला ले, किसी भी पात्र में फुला सकते हैं।
घोल लें।
बशर्ते इस बात का ध्यान दें कि मिट्टी को फुलाने से पहले उसे अच्छी तरह सुखा लें।
यह पूरी तरह घुल चुका है।
इससे क्या होता है कि मिट्टी आपका जल्दी फूलेगा और आसानी से फूल जाएगा और घुलेगा अच्छा से, एक एक कण घुल जाएगा। इसलिए आप लोग हमेशा इस बात को ध्यान दें कि कभी भी मिट्टी को फुलाने के या घोलने की प्रक्रिया से पहले मिट्टी को सुखाना बहुत ही ज़रूरी होता है। इस बात का आप लोग खास ध्यान रखें। तो चलिए दोस्तों, हम वीडियो में जैसा कि देख पा रहे हैं कि कैसे हम Process टू Process आपने हमारे वीडियो में देख देख भी रहे हैं कि मैंने उसे बारी बारी से कैसे तैयार किया है।
ये देखिए कितने अच्छे से यह घुल चुका है।
उसे खोलने के बाद अच्छी तरह से घोल लें किसी भी बात, और हमेशा हाथ से उठा के देख लें कि अच्छे तरह से पानी और मिट्टी का सही मिश्रण हुआ है क्या नहीं। और हमसे ज़्यादा आप लोग एक्सपर्ट हैं इस चीज़ को जानने के लिए, जान सकते हैं कि कैसे कितना अच्छे से इसे बारीकी से हिला लें और देखें कि यह पूरी तरह मिल गया है।
ये देखिए यह घुल चुका है। अब इसे हम छान लेंगे।
तो अब क्या करेंगे, अब वो जिसमें जिस डब्बे में मैंने जाली बांधा है, अब उसमें इसे डालेंगे मिट्टी को किसी कटोरी के सहायता से।
हम किसी छोटे से कटोरी की सहायता से इसे छान लेते हैं।
यह मेरा छोटा सा सामान में समझाने का तात्पर्य यही है कि आप इसे बड़े पैमाने पर करें ताकि आपको अच्छी और मिट्टी के बर्तन बनाने लायक मिट्टी आसानी से प्राप्त हो जाए।
इसे थोड़ा सा हिला ले, शेक के कारण मिट्टी अंदर चला।
करने के बाद इसे अच्छे से हिला दें, जिससे क्या होता है कि जो मिट्टी का बारीक कण है वो वो बाहर हो जाएगा, जो अच्छा मतलब अच्छा मिट्टी है जिसमें कंकर नहीं है वो अंदर चला जाएगा।
ये देख सकते हैं, ये इसका वेस्टेज पार्ट हो गया। इसे फिर से इसी में रख दे।
इस तरह दो तीन बार करने से आप का ये देखिए देख सकते हैं कि मिट्टी जो अच्छी मिट्टी मतलब जिसमें कंकर रहित मिट्टी है वो आपका डब्बे के अंदर चला गया। इस तरह कुछ देर करके सारी मिट्टी को छान लें और ज़रूरत पड़े तो आपको लगे ज़्यादा मोटा है तो इसमें हल्का सा पानी भी डाल सकते हैं।
इस तरह का मिट्टी में एक भी कंकर आपको नहीं मिलेगा।
इससे क्या होगा कि ये और थोड़ा पतला हो जाएगा और इसमें आसानी से मिट्टी को छानने के प्रक्रिया में आप अपने अनुसार जैसा मिट्टी को छान के सहूलियत हो वैसा मिट्टी को हमेशा तैयार कर लें।
ये छानने के बाद पूरी तरह से मस्त। अब इसमें थोड़ा सा और पानी मिला लेंगे।
जैसे इसमें अब कुछ टाइटपन आ गया है तो ये छनेगा नहीं, तो हमने इसे थोड़ी सी मिट्टी ले ली, सॉरी पानी ले लिया। पानी लेने के बाद इसे हिला दिया जिससे यह पूरी तरह घुल गया है। अब इसे हम डाल देंगे, छान लेंगे, अच्छे से छानेंगे, सारे डाल देंगे, ऐसे थोड़ा सा हिला देंगे ताकि वो अपशिष्ट बाहर देखिए सारा डाल दिए। और ये डालने के बाद ये भर गया। तो चलिए इतना ही दिखाना है। अब हम इस जाली को खोल देंगे ताकि आप लोग इसे देख सकें कि मिट्टी कितना बारीकी से और ये छन के तैयार हो चुका है।
इसे इसे खोल लेते हैं। हाँ,
रस्सी को अच्छे से खोल लेंगे और इसे साइड में करके रख देंगे। आप लोग भी यह घर पे ट्राई कर सकते हैं ताकि आपको भी आराम से अच्छा मिट्टी मतलब कंकर रहित और खिलौने इत्यादि बर्तन बनाने के लिए एक सॉलिड मिट्टी आपको बहुत अच्छी मिट्टी मिल जाए आराम से।
अब आप देख सकते हैं ये जो मिट्टी तैयार हुआ है इसमें एक भी कंकर नहीं है और यह मिट्टी।
चलिए अब इसे हम थोड़ा देर के लिए धूप में इसे टाइट होने के लिए किसी बोरी पर, चट्टी पे आप इसे या किसी गड्ढे, अच्छा सा गड्ढे बना लें, उसमें एक बोरी बिछा दें और इसे कर दे। देखिए जब सूखने के बाद क्या होता है, जब सूख गया थोड़ा सा, ये तो मैं हमारा ज़्यादा थोड़ा टाइट हो गया, हाँ, लेकिन इसे सूखने के बाद देख सकते हैं कि यह कितना अच्छा मिट्टी बन चुका है। इससे अब कोई भी खिलौने हो सके, बच्चों अगर कोई महिलाएँ हैं अपने बच्चों के लिए खिलौने बनाना चाहते हैं तो आप इस तरह इस मिट्टी से इस तरह खिलौने आराम से बना सकते हैं। इस मिट्टी में आपको बहुत अच्छा खिलौना बनेगा और संभवतः फटने का चांस नहीं होगा। अब कुछ लोग हमारे कमेंट में शिकायत करते हैं कि मिट्टी क्रैक हो जाता है। अब क्रैक क्यों होता है? आप लोग जिस जब क्रैक हो जान जाए उस मिट्टी से क्रैक हो तो आप लोग क्या करें? उसका उपाय है कि आप लोग मिट्टी को किसी भी मिट्टी के बर्तन को वो आधा ही सुखाएं, उसके बाद उसे छाँव में रख दें और दूसरे दिन उसे सुखाएं, तब आपका मिट्टी क्रैक नहीं होगा।